नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। भाई एक वीडियो की बड़ी डिमांड आ रही थी, ये निमरा का थोड़ा दो चार पाँच दिन, दो चार दिन पुराना वीडियो है और लोगों ने मेरे पास बहुत लिंक्स भेजे कि भाई अब तो रिएक्शन वीडियो बन नहीं रहे हैं, लेकिन इस वाले रिएक्शन वीडियो का भाई आप ज़रूर वीडियो इस पर ज़रूर रिएक्शन करें। इसमें एक बंदा है, पता नहीं क्या क्या बोल रहा है। चलिए देखते हैं भाई। मोदी की गारंटी, हर घर जल हर खेत पानी, यही तो है मोदी की रवानी। हाँ भाई, तो जिन जिन ने इस वीडियो को रेकमेंड किया था, मुझे लिंक भेजे थे, comment करके मैसेज कर दीजिएगा भैया कि आप लोगों ने भेजा था तो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं भाई क्या इसमें।
ने अपनी स्पीच के दौरान कहा है कि हर घर में जल और हर खेत में पानी होगा, यानी कि हम हर घर में पानी की फैसिलिटीज़ को बेहतर बनाएंगे, साथ ही साथ साथ अपने एग्रीकल्चर के सेक्टर को मजबूत बनाएंगे ताकि किसानों को हर तरीके से फैसिलिटेट किया जाए, आम पब्लिक को हर तरीके से फैसिलिटेट किया जाए, क्योंकि जब हमारी एग्रीकल्चर ग्रो करेगी तो पूरा देश ग्रो करेगा, किसी भी घर में पानी की किल्लत नहीं होगी। दूसरी जानिब अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो पाकिस्तानियों को कितनी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। आए बढ़ते हैं अवाम की जानिब, स्टेटमेंट को लेकर पाकिस्तान की फैसिलिटीज़ के बारे में भी गुफ्तगू करते हैं, जानते हैं लोग क्या राय रखते हैं इस बारे में। मिलते हैं वीडियो के एंड पे।
वो सिर्फ वादे करते हैं, हमारे में कुछ करके भी दिखा देते, कुछ नहीं भी करते।
अच्छा, वो सिर्फ वादे करते हैं,
वो तो वादे ही करते हैं, जब भी देखो उनकी मूवी वगैरह तो यही होता है उनका मसला कि जी ये नहीं होता, पानी नहीं है, लाइट नहीं है, ऐसे ही है उनका तो।
क्या मतलब? कहाँ पर? इंडिया में?
हाँ जी।
नेबरिंग कंट्री इंडिया में,
हाँ जी।
वहां पर तो लोड शेडिंग है ही नहीं।
नहीं, वो दिखाते नहीं मूवीज़ में, आपने देखा नहीं है?
तो मूवीज में तो ऑब्वियस सी बात है, मूवीज जो होती है वो हकीकत से परे होती हैं,
हाँ तो फिर ऐसे नहीं, वही दिखाते हैं जो उनमें होता है, हमारे में भी ऐसे ही है, देखो कि इधर भी यही है,
लेकिन रियल लाइफ में आते हैं, फैंटेसी से बाहर निकल आते हैं, असल ज़िंदगी की बात करते हैं। असल ज़िंदगी में बताएं हमारा क्या हाल है, उनका क्या हाल है।
वैसा ही है जैसा उनका है, हम भी वैसे ही चल रहे हैं, वो भी वैसे ही चल रहे हैं, मेहनत मजदूरी वो भी कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं। ये जो आजकल के हुक्मरान हैं, वादे कुछ करते हैं, करते कुछ भी नहीं है।
लेकिन वहाँ लाइट नहीं जाती, वहाँ पानी नहीं जाता, वहाँ बिल ज़्यादा नहीं आते, वहाँ तीन तीन सौ यूनिट फ्री मिलते हैं।
बिल तो बहुत ज़्यादा है इधर, इधर बिल तो हद से ज़्यादा है ना, इतनी आमदन नहीं है जितने बिल हैं।
हमारा पड़ोसी मुल्क कितनी तरक्की पर है,
वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर गया है हमारी मुनासबत में, वो ज़्यादा तरक्की पे है।
मसलन मसलन
मसलन ये तो अब मुझे नहीं पता, मैं क्योंकि कितना पढ़ी लिखी हूँ नहीं।
वहाँ के जो वज़ीर आज़म हैं, प्राइम मिनिस्टर मोदी, उनकी पॉलिसीज़ के बारे में आप क्या कहेंगी?
बेटा, मुझे इतनी नॉलेज नहीं है इन लोगों की, मैं आपको बताया ना, मैं हाउस वाइफ हूँ, मुझे इतना नहीं पता इन लोगों का, ना मैं इतना ज़्यादा पढ़ी लिखी हूँ।
चलें पाकिस्तान की बात करते हैं, पाकिस्तान के क्या हालात है? पानी आता है घर?
नहीं, पानी टाइम से आता है, वो भी आता है, कभी नहीं आता। ये तो नहीं होता, नहीं होता, सारा दिन पानी का इंतज़ार करते हैं, पानी फिर भी नहीं आता।
कभी पीने के लिए पानी नहीं होता।
फिर कभी किसी से पूछो पानी है, कभी किसी से पूछो पानी है, लेकिन
पाकिस्तान में आज भी औरतें पानी भरने के लिए घर से बाहर निकलती हैं।
ये ज़ाहिर है जब पानी आएगा नहीं तो बाहर जाना पड़ेगा ही ना फिर, ये तो मसला है ना जी।
हम्म। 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 तो कौन सी सहूलतें हैं यहाँ पर? अच्छा चलिए, ये तो पानी में घर घर की बात करूँ, लेकिन अगर हम ज़राअत के शोबे एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो
बेटा सॉरी, अब मुझे जाने दो, अब देर हो रही है, ये मुझे इतनी सियासत नहीं आती। ओके अल्लाह हाफिज़।
सियासत नहीं, ज़राअत।
नहीं बेटा मुझे इतनी नॉलेज नहीं है, नॉलेज नहीं है।
ओके ओके, थैंक यू.
पहली बात तो ये है कि हम अभी तक डिक्लेयर भी नहीं कर सके कि हमारा मुल्क ज़री है या इंडस्ट्रियल है। तो तनज़ली की जब आप बात करें तो यहाँ हर महकमा तनज़ली का शिकार है, तरक्की तो यहाँ है ही नहीं, यहाँ लूट खसूट है, चोर है, चोर बाजारी मची हुई है।
हम्म।
तो यहाँ तो जब तक सही मानों में जो जमहूरियत है वो नहीं आती तो मेरा शक है मुश्किल है, अकाउंटेबिलिटी नहीं है, एहतसाब नाम निहाद है, बस मनपसंद ऑफ सिस्टम चल रहा है, जिसको चाह आगे लाया, जिसको चाह अंदर धकेल दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके बाद
पड़ोसी मुल्क के बारे में क्या कहेंगे जिसका नाम भी हम नहीं ले सकते?
वो हमसे आगे हो चुका है, काफ़ी आगे जा चुका है हमें, और वो आईटी में भी आगे जा चुका है, ज़राअत में भी आगे जा, दीगर शोबों में आगे चुके हैं।
अच्छा,
हम सिर्फ अभी दुश्मनी की बुनियाद पर खड़े हैं। मेरे शक अब हमारा वो दुश्मन हमें वो मानता नहीं है, इसलिए हम ही उसको छोड़ दे दुश्मन मानना बेहतर है। हाँ बेहतर यही है, बेहतर नहीं हम भी नहीं उनको मान, बेहतर है कि हम आलू लाएं वहाँ से, चिप्स बेचें।
आपने ये क्या बात कर दी, वो हमें दुश्मन नहीं मानते मतलब?
मियाँ साहब का भी यही मशवरा है, इनका भी ताल्लुक।
आप क्या बातें कर रहे हैं?
हाँ हाँ इसहाक डार साहब ने कहा है तिजारत करेंगे, तो इनको जो है आलू की तिजारत बड़ी पसंद है मियाँ बिरादरान को।
हाँ, अच्छा, प्याज की भी बड़ी पसंद है।
जी जी जी, प्याज की और आलू की, इन्होंने यहाँ के जो किसान को है ना उनको मारना है, बस इनकी ड्यूटी है।
हम्म।
तो मेरे ख्याल है जो आलू है ना इंडिया का बड़ा ज़बरदस्त आलू है, प्याज भी ठीक है और टमाटर भी उसका बड़ा ही ज़बरदस्त है। क्या बात करें
अच्छा, नहीं आपने बोला वो हमें दुश्मन नहीं समझते, अच्छा इसके पीछे की क्या लॉजिक है?
भाई, हम उनके बराबर के हैं ही नहीं, तो हम कहाँ दुश्मन समझे उनको, वो तो हमें नहीं समझते। वो उनका जो सिर्फ आईटी का बजट है, हम आप अपने बजट का अंदाज़ा लगा लें उससे भी कितना बन रहा है, वो आगे निकल चुके हैं।
हम्म।
हमें मानना पड़ेगा, ग्राउंड रियलिटी को हमें देखना पड़ेगा, उस पर हम देखना होगा, उसके मुताबिक फैसला कर।
हम्म।
अभी हम तो, हमारी तो ये हाल है कि वज़ीर आला साहिबा ने ऐलान किया जो रोटी है वो <laughs> सोलह रुपए की, तो मेरा शक है वो सोलह रुपए की तो है यहाँ दे ही को नहीं रहा। लाहौर में हम भी फिर रहे हैं, हम तलागंग से आए हैं बीस रुपए की।
कितने की मिल रही है? हाँ,
हमने कहा यार हम तो लाहौर इसलिए आए हैं, यहाँ सोलह रुपए की रोटी मिलती है। वो कहता बाबा उधर चले जाओ जिधर सोलह रुपए मिलती है।
अच्छा,
हाँ तो हमारा भी ये पैगाम है वज़ीर आला के लिए कि हमें, हम लाहौर, ये कौन सी जगह है, माल रोड है, हाँ इधर खड़े हैं, इधर कहीं मिलती है, आप तो यहाँ के हैं, नहीं मिल रही,
माल रोड। यहाँ से कहाँ से रोटी मिलती है?
यहाँ तो होटल होंगे नहीं हम।
होटल से मिलती है सोलह रुपए नहीं, अब पचास रुपए की बात करें।
तो फिर यही बात है, फिर आप तरक्की की बात करते हैं, यहाँ तो तनज़ली हो रही है दिन।
हाँ,
नहीं रोटी अगर आप और नहीं और और बहुत कुछ है कहने को, आप दूर खड़े हैं ज़रा।
हमारे
हाँ।
इंशाअल्लाह।
अच्छा, मुझे ज़राअत का क्या हमारे किसान आज खुश हैं जैसे उन्होंने ये अनाउंसमेंट किया कि हर घर में जल और हर खेत में पानी होगा? हम अपनी आवाम को नहीं तरसाना चाहते, हमारी आवाम किसी भी चीज़ से महरूम ना रहे। इसके बारे में आप क्या कहते हैं?
ये पॉइंट स्कोरिंग है, सिर्फ नाराबाजी है।
नहीं, हमारी नहीं, उनकी।
नहीं, उनकी वो दे सकते हैं, उन्होंने कहा है तो वो दे सकते हैं, हम कह सकते हैं उनके बारे में अच्छा ख्याल रख सकते हैं, लेकिन यहाँ अगर कोई कहना है तो ये ख्याल असबमाल वाली बात।
उन्होंने कहा है। हमारे किसान किस हाल में है? घरों में पानी आता है?
और भाई हम खुद ज़मींदार हैं, हमारा पचास साठ साठ सत्तर सत्तर लाख से भी ऊपर बिल आ रहे हैं, ठीक है।
अच्छा, आप किसान हैं।
तो जिस दिन जो जितना बड़ा, हम तो नॉर्मल हैं,
अच्छा।
तो जितना बड़ा किसान है वो बेचारा इधर हाथ रख के रो रहा है।
अच्छा,
कोई सब्सिडाइज नहीं है किसान के हवाले से। इस वक्त तो जो अभी गंदम आ गई है ना, खाद हमें नहीं मिली गंदम में डालने के लिए, ठीक है, ये हाल है।
ये हाल है।
और ये हजरत आ गए हैं दोबारा पी डी एम टू की शक्ल में, हमें क्या देते हैं ये पानी पी, पीने के लिए मिल रहा है, पीने के लिए मिल रहा है, पीने के लिए।
पानी मिलता है सर घर? चले नहीं, अगर हम किसान की बात करते हैं, किसान को कितनी फैसिलिटीज़ हैं बताएं मुझे। यहाँ आम घरों में मैंने देखा हमारा खुद पानी नहीं आता घर में।
किसान को कोई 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 फैसिलिटी नहीं है किसान को, सिर्फ ड्रामाबाजी है, नाराबाजी है, कोई नहीं है
तो आपको लगता है वहाँ के किसान और वहाँ की आवाम खुश है?
जी। बाहर के खुश हैं जी। और हमें हम भी अब आप ये सोशल मीडिया के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए जब हम देखते हैं कि किसान वहाँ का फ़आल है, तो हमारा दिल में भी एक चीज़ पैदा होती है कि अल्लाह हमें भी ऐसा हुक्मरान दे जो यहाँ के किसानों के लिए बेहतरी फैसले करे, जो इस मुल्क के लिए बेहतर फैसले कर सकते। बस हम दुआ कर सकते हैं अल्लाह इनको हिदायत दे। बाकी अब तो आप शहर में हैं, आम आदमी का जो है गुजारा बड़ा मुश्किल है इस वक्त, बड़ा मुश्किल है। अब बच्चों के लिए खुशियाँ ख़रीदना तो दूर की बात है, यहाँ तो रोटी के लिए बंदा तरस रहा है और बड़ी मतलब और हम।
बिल्कुल सही। Thank you so much.
उस मुल्क में और हम में सिर्फ इतना सा फ़र्क है कि हमारे मुल्क में अपने ही लोग हमारे जो है एक दूसरे की टांगें खींच रहे हैं, वो एक दूसरे को बढ़ने नहीं दे रहे और वो खुद के मुल्क को तरक्की नहीं देना चाह रहे। अगर वो लोग चाहे तो ये हमारा मुल्क तरक्की कर सकता है, वरना हम लोग इसमें, हम सब शहरियों का इसमें एक अहम किरदार होगा कि हम लोग इसमें खुद सब सब एक अहम रोल प्ले करें कि हम लोग अपने मुल्क को लेके आगे चलें। ये हम सब पे फ़र्ज़ है एज अ शहरी, और हमारे हुक्मरानों पे भी फ़र्ज़ है कि वो भी इसको लेके आगे चलें।
What about neighbouring country?
कौन सी कंट्री?
नेबरिंग कंट्री जिन्होंने बोला है कि भाई हर घर में जल होगा, हर खेत में पानी होगा, अब वो हमसे इतना आगे क्यों है?
मैं न्यूज़ नहीं देखती। वो इसीलिए हमसे आगे हैं बिकॉज़ वो अपनी अवाम को फैसिलिटीज़ देते हैं। उनकी अवाम हर तरह के चीज़ में आगे है और हम लोग पीछे हैं। उनकी अवाम उनके लिए सब कुछ करती है बिकॉज़ वो सभी रोल प्ले करते हैं। उन लोगों ने अपनी आवाम को बहुत फैसिलिटीज़ दी हैं और हमें जो हमारे पास नहीं है।
क्या फैसिलिटीज़ दी?
वो अपनी आवाम को अहमियत देते हैं ना, वो अपनी आवाम को अहमियत देते हैं हमारे हुक्मरान और हमारी जो इधर पुलिस वगैरह है माशाल्लाह खुद ही टांगें खींचती है। अगर पुलिस को बुला ले, पुलिस आजकल चोरों से ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है, डाकुओं से ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है। एक आम सिटीज़न की शहरी की इज़्ज़त को इस तरह रौंदती है कि उसके लिए मिसाल नहीं है।
यस,
क्या कहते हैं आप कि आज उनके हुक्मरान उनके लिए कैसा काम कर रहे हैं? जो वहाँ के वज़ीर आज़म है, प्राइम मिनिस्टर मोदी, वो वहाँ के किसान क्या खुश है, वहाँ के अवाम क्या खुश है? क्या उनको पानी, बिजली, गैस प्रॉपर मिल रही है?
आई थिंक सो नो, इतना तो प्रॉपर वहाँ पे भी कुछ नहीं होगा आई थिंक।
लोड शेडिंग नहीं है वहाँ बिल्कुल भी, तीन सौ यूनिट फ्री है वहाँ बिजली के।
अच्छा
आपको नहीं पता था?
नहीं,
हाय अल्लाह, इतना खुशी हो रही है,
सच में मुझे नहीं पता था। Really I don't know about this.
इतना खुश हो रही हूँ। इधर आओ मेरे पास। सच में नहीं पता था?
नहीं, सच्ची नहीं पता था।
अच्छा, उनको पानी में भी सहूलतें मिलती हैं, तीन तीन सौ यूनिट फ्री दिल्ली में,
रियली? हमारे यहाँ पे कुछ भी नहीं है, किसी तरह का फैसिलिटीज नहीं है।
फाइव जी चल रही है वहाँ पर, इतने सस्ते इंटरनेट पैकेजेस।
सच्ची में यहाँ पे हर चीज़ महंगी, इतनी महंगाई है।
हैरान क्यों हो रही हो?
Because I don't know about this. हम चाहते हैं कि इमरान खान को रिलीफ दिया जाए और उन्हें इनवाइट किया जाए, ठीक है। इमरान खान बाहर होंगे तो यकीनन हमारा मुल्क तरक्की करेगा बिकॉज वो एक बेहतरीन लीडर है।
पानी आता है घर में?
आता है, बट हर चीज़ बहुत महंगी है।
आता है, जाता नहीं है।
महंगाई ने कमर तोड़ के रख दिया गरीब लोगों की कि गरीब लोग घर बैठ के खाना तक नहीं खा सकते। बहुत बुरा हाल है, महंगाई बहुत ज़्यादा है।
क्या हम उस कंट्री का मुकाबला कर सकते हैं? क्या आज हमारे किसान खुश हैं, ये बताएं?
नहीं, कोई भी नहीं खुश, एक सिटीज़न नहीं खुश। किसानों की बात दूर है, एक सिटीज़न नहीं खुश बिकॉज हर बंदा महंगाई के नीचे दब चुका है। ये महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है।
आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है being a citizen of Pakistan?
हमें हम घर से बाहर निकलते हैं, मुख्तलिफ तरह की चीज़ों का सामना करना पड़ता है। जैसा कि अगर हम लोग हैं, हमें सबसे पहले तो महंगाई का सामना करना पड़ता है। हमारे बाबा कमाते हैं, हमारे वाहद घर का सर्किट चलाते हैं, वो वाहद है हमारे लिए जो करते हैं इतना सब कुछ, बट ये सब कुछ आसान नहीं है। वो करते हैं, वो हमें पता है कि वो किस तरह से करते हैं। इतनी महंगाई हो गई है कि एक नॉर्मल बंदा घर में बैठ के खाना तक नहीं खा सकता और स्टडीज़ के अखराजात अलग है। और मेरे बाबा इवन दैट अकेले हमारा वो सारा खर्चा उठा रहे हैं और हालांकि
लेकिन है सब चीज़ें बहुत मुश्किल है,
बहुत मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। घर में जितने लोग भी कमाएंगे ना तब भी पूरा नहीं हो रहा आजकल, बहुत कम है, बहुत कम है।
कम है बहुत। सही बात है। क्या बनेगा हमारे मुल्क का? आपको पता है हमारे किसान रिसेंटली ये दिखाया गया था कि खुदकुशियां भी कर रहे हैं, पानी पीने के लिए मुयस्सर नहीं हो रहा है,
Exactly. नहीं है। कराची में पानी पीने के लिए व्यवस्था नहीं है और वहाँ के सबसे बुरे हालात है, सबसे ज़्यादा बुरे हालात कराची के हैं और वहाँ पे पानी बेचा जा रहा है, वहाँ पे पानी दस्तयाब नहीं है, महंगा पानी बेचा जा रहा है।
महंगा पानी बेचा जा रहा है।
क्या अब ये चीज़ें भी हमें खरीदनी पड़ेंगी? आप खुद बताएं कि हमारा मुल्क इसलिए तो आज़ाद नहीं होता कि यहाँ हम अपने लोगों को लूटें।
That's not fair.
हमारे घर में तो अगर मैं सच्ची सच्ची बताऊं तो पानी आता ही नहीं आधा आधा दिन।
सच्ची नहीं आता हमारे।
कैसी बातें कर रही है, पाकिस्तान में नहीं रहती?
पाकिस्तान में रहती हूँ, लेकिन हर चीज़ बहुत महंगी है।
इलाके इलाके का डिफरेंस होता है।
एग्जैक्टली। आप किस एरिया में रहती हैं?
मैं कैमरे पे थोड़ी बताऊंगी।
हाँ ठीक है।
गैस का भी बहुत इशू होता है यहाँ पर।
बहुत ज़्यादा इशू, गैस चली जाती है और फिर काफ़ी काफ़ी देर तक आती नहीं है, लोग घर में पका
तो अफगानिस्तान में तो सबको इंसाफ मिल रहा होगा ना, अफगानिस्तान में तो शरिया लॉ है, सबको मिल रहा होगा इंसाफ बिल्कुल शानदार तरीके से। सवाल ये नहीं है कि आ, मिलेगा नहीं मिलेगा। भाई मैं ये कहता हूं कि आप लोग लागू क्यों नहीं करवाते, जब आपको पता है कि ये जो प्रॉब्लम हमारे देश में चल रही है, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ये है। हर पाकिस्तानी से आप पूछेंगे ना तो वो कहेगा हाँ बिल्कुल ये होना चाहिए। तो आप शरिया लॉ लगवाते क्यों नहीं है? और अगर आप नहीं लगवा पा रहे हैं तो आप तो नपुंसक आदमी हैं कि इस्लामिक जमहूरिया पाकिस्तान में आप शरिया लॉ नहीं लगवा पा रहे हैं। फिर काहे बात का इस्लाम इस्लाम करते हो यार, बेकार हो तुम लोग, सही मुसलमान नहीं हो। इस्लामिक लॉ के मुताबिक शरिया लॉ अपनी सरकार को घेर लो ना, बोलो कि शरिया लॉ लगाओ वरना छोड़ेंगे नहीं तुम्हें। सिर्फ 76 ईयर से आप लोग भी चूरा नहीं देते हो। शरिया लॉ बेहतर है जी, इस्लामिक लॉ होगा तो सब ठीक हो जाएगा। तो भाई लगाते क्यों नहीं हो? मुझे पता है कि ये ताला जो है ये एक प्रॉब्लम है और इस ताले की ये चाबी मेरे पास है, मुझे पता है कि यही चाबी है इस ताले की, तो ये चाबी लगा के खोल क्यों नहीं देते, इस प्रॉब्लम को खत्म क्यों नहीं करते? करो तो सही, दिखाओ तो सही, लेकिन बस बोलोगे तुम लोग इसको लागू करवाने के लिए कुछ करोगे नहीं। मैं भी सपोर्टर हूं कि पाकिस्तान में शरिया लॉ लगना चाहिए, बिल्कुल लगना चाहिए। जब इस्लामिक जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लाम के नाम पर बना है, तो भाई एकदम 100% इस्लामिक रूल फॉलो होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए। और शरिया लॉ का मैं सपोर्टर हूं, करवा के दिखवा दो तब तो माने बात।
के खाना नहीं खा सकते।
हाँ,
हमें आपको मैं बताऊँ हमें कितना कितना बिल आया, हमें साठ हजार बिल एक दफ़ा आया, पचास हजार बिल एक दफ़ा आया, इवन सिर्फ बिजली का।
पानी का, गैस का, बिजली का, किसका?
इवन that हमारे घर के सिर्फ तीन कमरे हैं और हम लोग ना कोई एसी ना जनरेटर कुछ भी यूज़ नहीं करते, और हमारा सोलर सिस्टम अलग से लगा है, फिर भी इतना बिल आता है।
अच्छा अच्छा,
तो महंगाई कितनी, तो कितना ज़्यादा बिल है आप खुद अभी नोट करें यहाँ से।
इन सब मामलात में कभी हम उनके उनके साथ सोच सकते हैं कि हम उनसे आगे निकलेंगे? क्योंकि हम हर हर अपनी स्टेटमेंट में कहते हैं भाई हमने उनका मुकाबला करना है, बम फेंकने हैं, ये वो।
नहीं, हम लोग कभी भी उनका मुकाबला नहीं कर सकते। जो हालात हमारे मुल्क के चल रहे हैं हम उनका मुकाबला कभी कर ही नहीं सकते।
कभी नहीं कर सकते, वो निकल गए हमसे आगे।
निकल गया। और अगर हम लोग मुकाबला करना चाहते हैं तो ये जो हमारे हुक्मरान है ये टांगे खींच
तो भाई कोई बता दो कि कौन सा कानून है जो इस्लामिक कानून है जो ब्रिटेन वाले, अमेरिका वाले, दूसरे वाले लागू कर चुके हैं, बताओ भैया। ये कहना बड़ा आसान है, बताओ तो सही कौन सा कानून लागू कराया है जो इस्लामिक कानून है।
क्यों अपना ही मजाक आप लोग उड़वाते हैं यार, क्यों मजाक आप लोग अपना ही उड़वाते हैं?
खींचने की बजाय मुत्तहिद होकर चले तो यकीनन हम लोग कर सकते हैं। और हम ये हमें ये लगता है, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि इमरान खान बेस्ट लीडर है हमारा।
Thank you so much.
मेरा ख्याल है कि अगर पाकिस्तान जो है ना इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अपने आप को इस्टेब्लिश करे और ग्रो करना चाहे तो पाकिस्तान इतनी तरक्की करेगा कि मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया किसी ममालिक से मुल्क से भी पीछे रह सकता है वो।
अच्छा,
और तरक्की सिर्फ मेरे ख्याल से सिर्फ इस्लाम के ज़रिए ही है।
क्या करें, शरिया लो लेकर आए?
ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है।
और बाय द वे वो नहरी निज़ाम किसने बनाया था और वो कौन से देश में बना था जब पाकिस्तान पैदा भी नहीं हुआ था? वो देश हिंदुस्तान था और अंग्रेजों ने बनाया था। क्या पाकिस्तान बनने के बाद वो निज़ाम बनाया गया, नहरी निज़ाम? <laughs> गजब रहते हैं भाई साहब, गजब बात करते हैं आप लोग।
मतलब कि आप ये देखें कि कोई भी कहीं पे भी किसी का कत्ल करके चला जाता है, कहीं पे भी किसी की चोरी हो जाती है, कोई कहीं पे भी किसी की ज़मीन जो है हड़प लेता है, किसी का बच्ची का रेप होता है, छोटे बच्चों का रेप होता है। अभी रिसेंटली अभी अभी रिसेंट बच्चों का अभी रिसेंटली मुजफ्फराबाद मेरे ख्याल से वहाँ पे किसी
हाँ, छोटे छोटे बच्चियों का रेप, सिर्फ बच्चियों का नहीं बच्चों का भी।
ले अपनी ही बात को काट दिया। अभी आपने कहा कि बेहतरीन नहरी निज़ाम है और कोई ऐसा खित्ता नहीं है जहां से पानी न गुजरता हो, और बेचारे बलूचिस्तान वाले प्यासे हैं। अपनी ही बातों को काउंटर कर दिया आपने यार। अफसोस आप लोगों की अकल पर आता।
मस्जिद में बच्चा काफ बैठा था, किसी मौलवी साहब ने, मैं ये नहीं कह रहा, ठीक है, अब मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ पे कोई पैंट शर्ट वाला, कोई टाई वाला, कोई शलवार कमीज़ वाला, कोई पगड़ी वाला, जिसका जो गुनाह है उसको उसकी सज़ा मिलनी चाहिए।
हाँ, मौलवी साहब ने रेप किया। सजा मिलनी चाहिए, हंड्रेड एंड टेन परसेंट मिलनी चाहिए।
अब अब इस अब जो वो अगर हम रेप की बात करें तो सौ कोड़े हैं उसके, उसको संसार किया जा सकता है।
यहाँ पे तो रेपिस्ट खुले आम घूम रहे होते, पता भी नहीं होता।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, कोई शक नहीं है इस बात में। अब जब
हम शुरू से गधे थे, हम आगे भी गधे ही रहेंगे। आपके लिए कह रहा हूं सर, आप जैसे लोगों के लिए कह रहा हूं सर। आपके समझने समझने सर, ठीक है भाई, मत समझो आप हमें कुछ भी। आज आटे की लाइनों में हम नहीं खड़े हैं ना, आज परेशान हम नहीं है ना, आप हैं।
इंसान जब इस्लामिक कवानीन नाफिज हो जाएंगे तो मेरा नहीं ख्याल है कि किसी को इंसाफ नहीं मिलेगा। अब पाकिस्तान एक कह लें कि बहुत गरीब तरीन मुल्क हो चुका है, बहुत गरीब तरीन। अब जो अमीर अमीर लोग हैं वो अमीर तरीन होते जा रहे हैं, जो गरीब तबका है वो गरीब तर होता जा रहा है, ठीक है। अब अगर जो अमीर लोग हैं, अगर उसके ऊपर जितनी ज़कात नाफिज है वो अगर अपनी उतनी ज़कात दे दे बैतुल माल में या पाकिस्तान के कौमी ख़जाने में, वो जो कौमी ख़जाने में बैठे हुए हैं।
सर बात ये है कि हम अंदर से खुद लोग करप्ट है, ठीक है, वरना उन कंट्रीज ने भी तरक्की की है जहाँ पर शरिया लॉ नहीं है।
एग्जैक्टली अगर हम थोड़ा सा डिटेल में इस बात को अगर हम गौर फ़िक्र करें तो आ, जो इंग्लैंड वाले हैं, अमेरिका वाले हैं, वो इस्लामिक कवानीन को बहुत डिटेल में पढ़ते हैं, बजाय हम मुसलमान होकर उसको बिल्कुल रद्द कर रहे होते हैं, बिल्कुल ही रद्द कर रहे होते हैं।
हाँ।
तो मेरा नहीं ख्याल कि अगर हम जो है इस्लामिक कवानीन है उसके ऊपर अमल दरामद करें तो हम पीछे किसी से रह सकते हैं।
वहाँ रूल ऑफ, वहाँ देखिए चेक एंड बैलेंस है, हमारी कंट्री में चेक एंड बैलेंस ही नहीं है।
अभी यहाँ से मैं गुजरा हूँ तो आ, मेरे आ, सिर्फ इशारा बनता यहाँ पे वाल्टन वाला नहीं खड़ा हुआ था, बाइक वाला बड़े आराम से सुकून से गया भगा के। तो मेरा नहीं ख्याल ये ना पाकिस्तान जो है ना डंडे के ज़ोर पे आ चुका हुआ बिल्कुल।
ये बताएं कि हमारी नेबरिंग कंट्री से जो स्टेटमेंट आ रही है, हर घर में जल हर खेत में पानी, जो वो इतनी इतनी बातों का भी ख्याल रख रहे हैं, उसके बारे में क्या कहते हैं?
आ, शायद आपके इल्म में ये बात हो कि पाकिस्तान का जो नहरी निज़ाम है दुनिया का बेहतरीन नहरी निज़ाम है, लेकिन पानी फिर भी मौजूद नहीं है।
पानी नहीं है। <laughs> क्या बात है, कैसा नहरी निज़ाम है?
आ, पाकिस्तान।
कौन सा साइंस? अच्छा वो साइंस वो मैं बताता हूं, वो क्लिप लगाता हूं अभी जो मुल्ला लोग साइंस बताते हैं, सुनिए।
ये सारा साइंस इन्होंने अंदलुस की, ये सब कुछ हमसे चोरी के गोरे ने, गोरे के बाप जानता है साइंस को, ये सब कुछ हमारा था। आपके इसी सिंध के अंदर एक मौलवी था, उसने अपना सूरज भी बनाया था और चांद भी बनाया था, और रात को जिस वक्त सूरज गुरूब हो जाता था तो वो बटन लगाता था तो उसके सूरज जो है ना तुलू होता था, पूरे सिंध में रोशनी होती थी।
लेकिन हमें ज्योग्राफी में पढ़ाया जाता है कि अर्थ जो है वो सूरज का चक्कर लगाता है।
ये लॉजिक ये गलत है बेटा। साइंस क्या, साइंस की ये थ्योरी जो है ना, ये दुरुस्त नहीं है। जमीन साकिन है, यानी जमीन मूव नहीं करती। साकिन को एक अच्छा सा वर्ड इंग्लिश का होता होगा साकिन का, स्टैटिक। अर्थ स्टैटिक पोजीशन में है, तो ये मूव नहीं करती। और साइंस कहती है कि जमीन मूव करती है। आला हजरत हमारे इमाम अहले सुन्नत ने कुरान से साबित किया है कि जमीन मूव नहीं करती।
नहीं करती।
तो हमने बात कौन सी माननी है? इस्लाम की।
इस वाले साइंस की बात कर रहे हैं आप। ऐसी बातें करके आप लोग अपने ही मजहब का मजाक उड़वाते हैं, और ये बात पाकिस्तानियों पर ये बिल्कुल सही बैठती है कि आपसे बड़ा इस्लाम का दुश्मन इस दुनिया में कोई नहीं है, क्योंकि आप लोग ऐसे ही लॉजिकल बात करेंगे, ऐसे ही लॉजिकल बात करेंगे कि हंसी आ जाती है हमें। अच्छा, पिछले पचास साल में कितने नोबेल पुरस्कार मुसलमानों को मिले, या पिछले दो हज़ार साल में कौन कौन सी इन्वेंशंस मुसलमानों ने की हैं, उनका रेशियो क्या है? अगर पांच इन्वेंशन मुसलमानों ने की है ना, तो पांच हजार दूसरी कौमों ने की है। इतना फर्क है पांच में और पांच हजार में। मैं शायद कम ही बता रहा हूं, लेकिन सुपरमेसी वाली फीलिंग, हम तो मुसलमान हैं तो हम ही हैं सुपर, बाकी सब बेकार है। दो जूते मारूंगा ना अभी तेरे उस पे, अभी सीधा हो जाएगा तू। ये पता है क्यों बोला मैंने? क्योंकि जिस तरह की तू सोच रखता है उसके लिए तुझे जूते ही मारने पड़ेंगे, क्योंकि तू अपने को सुपीरियर समझता है और दूसरे वाले को नीच समझता है। तू कह रहा है कि तू जो नॉन मुस्लिम है वो मेरे से बिल्कुल कमतर है। आजा मैं इधर बताता हूं कौन कमतर है और कौन <laughs> नीचे और कौन ऊपर है। तुम्हारी जबान बता रही है कि कौन कमतर है और कौन ऊपर है। तुम्हारी परवरिश बता रही है कि कौन कमतर है और कौन ऊपर है। तुम्हारे दिमाग में भरी नफरत बता रही है कि कौन कमतर है और कौन ऊपर है।
आप इसको गूगल कर लें या किसी भी विकिपीडिया पे कहीं से भी इसको पढ़ लें, पाकिस्तान का जो नहरी निज़ाम है बेहतरीन नहरी निज़ाम है। मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान किसी खित्ते से पानी ना गुजरता हो, लेकिन बलोचिस्तान वाले हमारे भाई जो हैं, बहनें हैं जो वो प्यासे भूखे मर रहे हैं, उनके पास दवाइयाँ नहीं हैं, उनके पास कपड़े नहीं हैं, उनके पास घर नहीं है।
अच्छा,
तो मैं कहता हूँ कि अगर अवाम सही हो जाए ना तो हुक्मरान भी सही हो सकते हैं। ये कुरान का बहुत अच्छा फ़ैसला है कि जैसी अवाम होगी उसके ऊपर वैसे ही हुक्मरान नाफिज किए जाएंगे, और ये आज आप देख रहे हैं।
अब नेबरिंग कंट्री की बात करना चाह रही थी, उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
नेबरिंग कंट्री को मैं कुछ समझता नहीं, मेरे ख्याल से कुछ भी नहीं है वो बस आ, उसकी रीज़न ये
अच्छा, क्यों सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स क्यों है हमें इतना ज्यादा?
वो तो शुरू से चलता आ रहा है, वो रहेगा, वो ता क़यामत रहेगा।
लेकिन सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स तब होना चाहिए ना भाई जब हम कुछ हो।
आ, मेरा ख्याल है जो मुसलमान है ना, उनके अंदर जो ईमान का जज्बा है ना वो बहुत है, वो बहुत है। मेरा नहीं ख्याल आ, मैं
यानी इसका मतलब है आप नॉन मुस्लिम्स को कमतर समझते हैं।
मैं बहुत कमतर समझ, उनके अंदर कुछ भी नहीं है। आप यहाँ से, मैं कहता हूँ मेरे पास फ़ोन है,
आपके पास फोन है? हाय अल्लाह, ये नॉन मुस्लिम ने बनाया है, फेंके इसको, तोड़े।
आ, हर चीज़ का अच्छा और बुरा इस्तेमाल है। मेरा मेरे मोबाइल में कोई गंदी चीज़ नहीं मिलेगी।
हर नहीं नहीं, अच्छी गंदी चीज की बात नहीं है, इतने हमें नॉन सुन ले सुन ले, अच्छी और गंदी चीज की बात नहीं है, इतनी नॉन मुस्लिम से हम नफरत करते हैं।
मेरा आप यू, मेरा आप यूट्यूब खोलें,
इंसानियत फर्स्ट, देखिए इंसानियत फर्स्ट।
नफरत नफरत मेरी बात सुने,
ऐसे तो हम नफरती को, ऐसे तो मुस्लिम कंट्रीज बहुत है, लेकिन उनमें ये नफरत नहीं देखने को मिलती है। इंसानियत फर्स्ट होती है, इंसान।
मेरी बात सुने,
हाँ
मेरा आप इस बात को सोचें कि जो ईमान ईमान है ना इंसान के अंदर वो सबसे बढ़ के है।
अच्छा।
और आप अगर यहाँ पे किसी काफिर को खड़ा कर दें और मुस्लिमान को खड़ा कर दें, चाहे उस सिर्फ उसने कलमा पढ़ा हो, मैं काफिर को प्रायोरिटी नहीं दूंगा, मैं कभी भी नहीं दूंगा। मैंने आ, मैंने आज तक, हालांकि मैं खुद
अच्छा, क्या बात है। आपको फिर अपने फोन को भी प्रायोरिटी नहीं देनी चाहिए, बाइक को, कार्स को भी प्रायोरिटी नहीं देनी चाहिए।
ये मेरी ज़रूरत है, मैं ये मेरी मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, आ, इन काफिरों से पहले मुसलमान साइंसदान आ चुके हैं और उन्होंने जो साइंस में उन्होंने जो तजावीज़ दी हैं वो काफिरों ने बाद में आके उनको पिक करके चौदह सौ साल पहले चौदह सौ साल पहले जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया को जो बता गए हैं वो आज साइंस उस चीज़ को साबित कर रही है।
ये सारी काफिरों की टेक्नोलॉजी है ना। फिर जरूरत के लिए आप क्या जरूरत के लिए? हाँ अच्छा, एक बात बताइएगा। अच्छा भाई, मैं साइंस की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ नॉन मुस्लिम्स की बात कर रही हूँ।
ये टेक्नोलॉजी साइंस ही है, ये टेक्नोलॉजी साइंस ही है।
सुनिए सुनिए, सुई आज हम लोग चाइना से इंपोर्ट करते हैं, हर टेक्नोलॉजी हमारी बाहर से नॉन मुस्लिम्स की ही यहाँ पर एक्सपोर्ट होती है। फिर हम कहते हैं वो बुरे, चाइना के झंडे हम यहाँ पर गाड़ते हैं। भाई ये डबल डिप्लोमेसी तो ना ना फिर रखें।
ये ये मेरी बात सुने, मैंने आपको ये इस बात का पहले ही जवाब दिया है कि जब इस जब पाकिस्तान के अंदर इस्लाम नाफिज हो गया, आप उस दिन के बाद मुझे कोई चीज़ इस तरह की दिखा दीजिएगा कि मुसलमान किसी चीज़ से पीछे रह गए हैं। मेरी बात सुने, हम हम पाकिस्तान के अलावा किसी मुस्लिम कंट्री की बात कर लेते हैं, दुबई है,
हाँ तो वहाँ पर भी इंडिया की प्रोडक्ट्स जाती हैं।
मेरी बात सुने, वो तो हमारी पाकिस्तान की प्रोडक्ट्स भी बाहर जाती हैं, जैसे पाकिस्तान में कपास है, टमाटर है, नमक है, इंडिया लेता है नमक पाकिस्तान से।
कौन कौन सी? अच्छा, नमक नहीं लेता वो। अभी रिसेंटली हमारे नमक के इंडस्ट्रियलिस्ट की स्टेटमेंट आप कहते हैं डॉन की न्यूज़ है, मैं आपको वो दिखा देती हूँ, कहते हैं तो दिखा देती हूँ, ऑफिशियल बात करूँगी।
चलें चलें इंडिया नहीं, हमें इंडिया को साइड पे रखते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर दूसरी बड़ी कान खेवड़ा, ठीक है, वहाँ से नमक पूरे दुनिया में नमक जाता है।
हाँ
अब ये नहीं कह सकते
भाई ये तो नेचुरल प्रोडक्ट्स है ना, टेक्नोलॉजी में बात करें मेरे साथ।
ये ये दुनिया में जा तो रही है ना,
मैं कह रही हूँ टेक्नोलॉजी में मेरे से बात करें, नेचुरल रिसोर्सेज तो हर कंट्री में होती है, मेरे से वो बात करें जो हमने खुद बनाई है, जिसमें हमने खुद अपना नाम लगवाया है।
वो फिर मैं आपको यही बात कहूँगा, मेरी बात सुनो, नॉन मुस्लिम से न, मुझे नफ़रत नहीं है, ये सिर्फ मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, आ, वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौदह साल पहले बता गए थे किसी अरबी को अजमी पर, अजमी को अरबी पर, गोरे को काले पर, काले कोई फोकियत हासिल नहीं सिवाय ईमान के।
मुस्लिम से इतनी नफरत क्यों है ये बताएं। तो देखा है, सबने देखा है। हाँ
और अब अगर आप इस चीज़ को मद्देनज़र रख के बात करें ना, तो मेरे सामने काफिर वाकई कुछ नहीं है। ये अंदर का ईमान है ना। आप देखें फ्रांस में, फ्रांस लगा लें, डेनमार्क लगा लें,
मेरी बात सुने, अब मेरी बात सुनिएगा, कोई हमारे सेंटिमेंट्स को हर्ट करता है, कोई इस्लाम पर बात करता है तो मुझे बुरा लगता है, आपको भी बुरा लगता होगा ऑब्वियसली। कोई भी मुसलमान यहाँ पर खड़ा हो, सुने, पूरी बात सुन ले, उसको बुरा लगेगा। हम क्या समझते हैं, क्या सिर्फ हमारे सेंटिमेंट्स है, क्या सिर्फ हमारे अंदर ही दिल है? जो बाकी जो बाकी एक मिनट, जो बाकी लोग हैं उनके मजहबी सेंटिमेंट्स नहीं है क्या?
देखें आप सुने, आ, मैं आपको बताता हूँ।
उनके सीने में दिल नहीं है? हम कैसे इलॉजिकल और ह्यूमन राइट्स की वायलेशन करते हैं हम?
अब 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 आपने अब आपने देखा हो कहीं पाकिस्तान में किसी ने बाइबल या किसी और आसमानी किताब के साथ कोई छेड़खानी की हो,
मैं आपको किस्सा सुना दूं फिर। अभी जड़ावाला में क्या हुआ था आपको जड़ावाला का नहीं पता?
आ, हो
अभी ईस्टर से पहले एक चर्च हमने जलाई है, सिंध में हमने मंदिर गिराए हैं।
मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, मेरी बात तो तो ये तो मंदिर तो मोहम्मद बिन कासिम ने भी गिराए हैं आके, उसने सोमनाथ।
हाँ भाई पाकिस्तान के झंडे में दो रंग है ना, लेकिन मानता कौन है कि सफेद माइनॉरिटीज की अलामत है?
मेरी बात सुने, सफेद माइनॉरिटी की अलामत है, लेकिन उसको अपने तहजीब व तमद्दुन में रहना चाहिए ना। वो वो इस्लाम के ऊपर क्यों बातें करते हैं आगे?
एग्जांपल किसने बात की थी? ये जब ईस्टर पे चर्च जलाई है किसने बात आपके पास कोई प्रूफ है तो दिखा दें।
आप अभी आप अभी बात कर रही हैं,
हम कानून को अपने हाथ में क्यों लेते हैं?
आपके पास प्रूफ है कि उन्होंने कोई काम नहीं किया
ना? आपकी नजर में तो नॉन मुस्लिम इंसान ही नहीं है मेरे भाई।
मैं इसलिए काउंटर कर रहा हूँ कि आपके पास कोई इस तरह का सबूत है कि उन्होंने ये काम ना किया हो।
बिलावल जो है वो बाद में जाकर ताज़ियत क्यों करके आए?
तो बिलावल तो है ही, मैं गाली देने लगा था लेकिन वो है ही वो
गाली लेम लैंग्वेज अब इस्तेमाल नहीं करेंगे, हाँ किसी को भी टारगेट नहीं करेंगे।
तो बस ठीक है ना, मैं मेरी बात सुने,
एक हक हक पर बात अगर देखें, कायदे आजम ने झंडे में दो रंग मुख्तस किए थे माइनॉरिटीज के लिए, आप उनको इंसान ही नहीं समझ रहे हैं।
आपको मेरी बात सुने, मैं इंसान इंसान तो मैं समझता हूँ, क्यों नहीं इंसान समझ रहा? मैंने ऐसे मैंने हकूक की भी बात नहीं की।
हाँ लेकिन उनको हक नहीं मिलने चाहिए ये कह रहे हैं।
कौन सा हकूक नहीं मिल रहा नॉन मुस्लिम्स को पाकिस्तान में?
कौन सा हकूक मिल रहा है बताएं? कॉन्स्टिट्यूशन से बात करती हूँ मैं, चलो बताएं कॉन्स्टिट्यूशन में क्या हकूक है?
मेरी बात मेरी बात सुने, कॉन्स्टिट्यूशन में वो ये है कि जो माइनॉरिटीज़ हैं वो अपने बिल्कुल आज़ादाना सारा कुछ कर सकती हैं, लेकिन स्पेसिफिक जगह पे वो इस तरह जलसे वगैरह, जैसे अब आप बात कर लें, अब आप कादियानी कादियानी कादियानियों की बात कर लें, वो कहीं भी अपनी ना मस्जिद बना सकते हैं, ना वो अजान दे सकते हैं अपना, वो कुछ वो नॉन मुस्लिम्स है ना, वो नॉन मुस्लिम्स है ना, नॉन मुस्लिम्स है ना वो, तो मैं लेके आऊँगा उनको, क्यों नहीं लेके आऊँगा, ठीक है।
हाँ तो ये कौन सा हकूक है? मैं कादियानियों की बात नहीं कर रही, मैं कर रही हूँ क्रिश्चियंस की बात कर रही हूँ। चले बोले बोले आप बोले, करें बात।
अब क्रिश्चियंस की बात करते हैं। आ, अगर मेरी बात सुने, जैसे किसी क्रिश्चियन ने, हमने, मैं, मैं मुसलमान होते हुए बात कर रहा हूँ, हमने किसी को, किसी की बाइबल को छेड़ा हो या मतलब बाइबल को छेड़ा या किसी और आसमानी किताब को छेड़ा हो, अब हमारा मसला यहाँ पे है कि वो हमारे जज्बात के साथ क्यों खेलते हैं।
भैया आपके जज्बात हो या उनके जज्बात हो, मजहबी सेंटिमेंट्स तो किसी के भी हर्ट होते हैं ना, और मजहब पे तो उंगली उठाना दुनिया का सबसे बड़ा जुर्म है, इसको तो कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा।
तो आप आप पाकिस्तान से थोड़ा सा बाहर निकले ना, थोड़ा सा आप यूरोप की तरफ जाएं, वो क्या करते हैं।
हाँ। मैं यूरोप की बात नहीं, मैं पाकिस्तान के इंटरनल अफेयर्स की बात कर रही हूँ, मैं पाकिस्तान के अंदर बसने वाली माइनॉरिटीज की बात कर रही हूँ, मैं अभी यूरोप की बात नहीं कर रही।
आप आप तो उनको कौन सा हकूक नहीं मिलता मुझे बताएं। आप नॉन मुस्लिम है ना वो सदर बन सकता है, ना वो वज़ीर आज़म बन सकता है, वो कुछ भी नहीं बन सकता, ये हमारे आइन में लिखा गया, ठीक है।
आप हकूक में अच्छा हाँ हाँ
अब हम उस तरफ बात करें, वहाँ पे जो है मेजोरिटी है वो नॉन मुस्लिम्स की है, तो उनके आइन, उनका कानून अपना है।
सेकुलर है।
ये ये बात ना करें सर्कुलर सेकुलर वगैरह जो भी है, मुझे नहीं पता इन चीज़ों का।
हाँ अब नहीं पता होगा।
बहरहाल बहरहाल जो मैंने बातें की हैं, अगर पाकिस्तान उन पर अमल दरामद कर ले तो पाकिस्तान बहुत ऊपर जा सकता
हाँ आपकी रूल ऑफ लॉ तो यहाँ पर होना चाहिए, उस चीज़ को उस चीज़ को मैं भी एक्सेप्ट करती हूँ। चेक एंड बैलेंस तो हर फील्ड के अंदर होना चाहिए, लेकिन ये जो हमारी एक स्पेसिफिक तबके से नफरत है उसको ज़रा ख़त्म करें।
है। नफ़रत नहीं है ये, मेरी बात सुने, नफ़रत नहीं है,
ऐसी नहीं, सुनिए, तमाम मुस्लिम कंट्रीज़ की मैं बात करूंगी, सऊदीया को उठा ले, दुबई को उठा ले, कतर को उठा ले, बहरीन को उठा ले, वहाँ के मुसलमानों की ऐसी सोच नहीं है जैसी आपने रखी है कि मेरे साथ कोई नॉन मुस्लिम खड़ा होगा तो मैं उसको, सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए, लिबरलिज्म यहाँ पर भी बहुत है, मैं बात करने भी आई तो बहुत चीज़ें ओपन हो जाएंगी, बात पूरी सुन लीजिए।
क्योंकि वो क्योंकि वो लिबरलिज्म की तरफ जा चुके हैं। आप छोड़ दें,
आज वही मुस्लिम कंट्रीज हमसे बहुत आगे, हम उनसे कर्जे लेते हैं। बात को आप समझे, नफरतें प्रमोट करके हम नहीं आगे बढ़ सकते, तफरके से में पढ़ के नहीं हम आगे बढ़ सकते हैं।
मैं न, मैंने कहाँ से नफ़रत प्रमोट की है ये आप कह रही हैं, लेकिन इस वक्त लिबरलिज्म का पूरी दुनिया शिकार है, मुसलमान भी शिकार हैं। अगर ये इस चीज़ से बाहर आ जाएँ तो बहुत कुछ हो सकता है। और पाकिस्तान अभी मेरा नहीं ख्याल कि इतना इसके अंदर घुस चुका है, अभी बहुत कुछ पड़ा हुआ है बाकी।
चलिए आपकी नज़र में होगा।
आप मेरी बात सुनें, अगर हम दुबई की तरफ जाते हैं वहाँ पे शराब आम है, पाकिस्तान में शराब आम है?
पीते नहीं है लोग, ये एक बात है कि यहाँ पर छुपम छुपा हो जाती है, उन्होंने खुलेआम कर दिया कि भाई लोग।
पीते हैं, छुप के पीते हैं ना।
मेरे बच्चे जा असली दुनिया में आ जरा। चौदह सौ साल से पहले भी दुनिया थी, उसके पहले भी लोग थे, आज भी हैं और आगे भी रहेंगे। लेकिन आप लोगों की मेंटेलिटी वाले लोग जो कह रहे हैं ना, जो कर रहे हैं और ये सोच रखने वाले हैं, इनकी हो रही है ठुकाई, पिटाई, और हर जगह से भगाए जाएंगे आप लोग, जो जो इस जैसी मानसिकता रखता हो। जो नॉन मुस्लिम्स को आप देख लीजिए, नफरत देख लीजिए, आप नफरत देखिए ना, सेम यही नफरत कोई नॉन मुस्लिम मुस्लिम के खिलाफ करने लगे तो उसको कहा जाता है जी ये तो इस्लामोफोबिक हो गया है, इसको तो इस्लामोफोबिया हो गया है, तुझे भी काफिर फोबिया हो गया है, नॉन मुस्लिम फोबिया हो गया तुझे। मैं इसी मेंटालिटी की बात करता हूं। अब समझ आया कि लोग क्यों कह रहे थे कि जरा <laughs> इस वीडियो पर रिएक्ट करिए, इस बंदे की वजह से। और ऐसे नफरती बंदों की पाकिस्तान में कमी नहीं है, बिल्कुल कमी नहीं है। बहुत लोग हैं ऐसे पाकिस्तान में इस जैसे नफरती आदमी। आपने आईन में लिख दिया। अच्छा, अब मैं एक सवाल पूछता हूं, जो भी पाकिस्तानी मेरी बात सुनाओ, कल को कोई आ जाए आपके आईन में, कल को कोई बड़ा लीडर आए और जो बहुत रसूख रखता हो, वो कहेगा नहीं जी हम अपने आईन में ये बदलते हैं, अब हम अपने आईन में लिखेंगे कि जो भी इस देश का पाकिस्तान का रहने वाला होगा, वो चाहे किसी भी रिलीजन का हो, वो पीएम और प्रेसिडेंट बन सकता है। क्या आप बनने देंगे? क्या आप ऐसा करने देंगे? आईन में बदलाव नहीं करने देंगे। वहां पर इस्लाम आपका खतरे में आ जाएगा कि एक नॉन मुस्लिम हमारा पीएम कैसे बन सकता है। फिर आप वहां पर रिलीजन पे आ जाएंगे। लेकिन जब दूसरी जगह पे यह होगा कि मैं किसी मुस्लिम को पीएम नहीं बनने दूंगा, देखो जी वो तो मुसलमानों के साथ अन्याय करते हैं, वो तो मुस्लिम को पीएम ही नहीं बनने देते, तो मुसलमानों को करने नहीं देते कुछ भी। ये फर्क है और ये सोच आप लोगों को तबाह कर रही है। देखो ये कहते हो ना कि हमारे पास ईमान ज्यादा है, तुम लोग सिर्फ वही बातें करते हो जिसका कोई पैमाना नहीं है, जो नापी नहीं जा सकती। ईमान अब नापी नहीं जा सकती, कोई थर्मामीटर तो है नहीं कि लगा के नाप लिए कि कितना टेम्परेचर है, ईमान तो नापी नहीं जा सकती। तो तुमने उसको बना लिया कि हाँ ईमान हमारे में ज्यादा है। अबे क्या कहूं मैं, जब ईमान ज्यादा है तो तुम्हारे यहां क्राइम कम होने चाहिए, लूटपाट कम होना चाहिए, बेईमानी नहीं होनी चाहिए। लेकिन यह है तुम्हारे यहां सबसे ज्यादा। तो जब ईमान में तुम ज्यादा हो तो सबसे बड़े बेईमान पाकिस्तानी क्यों, सबसे बड़े धोखेबाज पाकिस्तानी क्यों, सबसे बड़े चालबाज पाकिस्तानी क्यों, सबसे बड़े लालची पाकिस्तानी क्यों? ये कंट्राडिक्टरी बातें हो गई ना। लेकिन तुम लोग समझोगे नहीं। खैर अच्छा है ऐसे लोग पाकिस्तान में भरे रहें, पाकिस्तान कभी उठ ही नहीं पाएगा, तबाह होता रहेगा। मानते रहिए, सच्चाई आपको नहीं मानना है, मत मानो भाई। को एग्जिस्टेंस नाम का एक शब्द है, याद रखना। जब तक उस पर नहीं आओगे तब तक तुम्हारा भला नहीं हो सकता। तुम्हारा ऊपर वाला भी आके तुम्हारा भला नहीं कर सकता, उसके पास भी इतनी ताकत नहीं है। जिसको तुम मानते हो ना, वो भी तुम्हारा कुछ नहीं कर पाएगा। अगर ऐसा हुआ होता तो 76 इयर्स में अब तक तो पाकिस्तान जैसा मुल्क पूरी दुनिया में नहीं होता कोई, है कि नहीं? comment करके आप बताएं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।